पिशले दो-तिन दिन से जो खबर सोशल मीडिया पर और मीडिया पर बड़ी वाइरल हो रही थी और संसरी की तरह फैल रही थी वो है हार्दिक पंडिया का मुंबई इंडियन्स जाना तैह है हार्दिक पंडिया मुंबई इंडियन्स आप यह कह सकते हैं एक तरह से चले गए क्योंकि उन्होंने अपनी sound off किया था फ्रेंचाइजी को गुजराद टाइटन्स को कई महीने पहले और गुजराद ने शुरु में कोशिश की हार्दिक को रोक के रखने की बाद मैंनोंने रेलाइज किया नहीं आद इन्हें रोक नहीं सकते अब दूसरी बात ये थी कि जब ट्रेड ओफ की बात आई तो गुजराद ने भी मुंबई से हर्दिक की एवज में बड़े प्लेयर्स मांगे जो मुंबई ने मना कर दिये मुंबई ने का हम किसी खिलाडी को बड़े खिलाडी को ट्रेड ओफ नहीं करेंगे हम किसी को रिलीज नहीं करेंगे So which means कि आपके पास जो मुंबई के पास option थी जो उन्होंने exercise की है वो है हार्दिक को all cash deal में buy out करनेगा यानि कि जो 15 करोड रुपे उनकी franchise fee थी वो मुंबई इंडियन्स देगा अपने पर्स से गुजराद टाइटन्स को यानि कि गुजराद टाइटन्स का जो पर्स है उसमें 15 करोड रुपे आ जाएंगे वो auction में या auction के बाहर से खिलाडी ले सकते हैं अब मुंबई के लिए एक थोड़ा सा technical hitch ये है as of now कि उनके पास पर्स में जादा पैसे नहीं उनको तक्रीबन साड़े 9 करोड रुपे सिर्फ और सिर्फ हार्दिक पंडिया के trade-off के लिए निकालने है और obviously उनको दो या तीन बड़े खिलाड़ी उनको release करना होगा जहां पे वो कम से कम 9-10 करोड रुपे तो हार्दिक पंडिया के निकालते हैं और उनको auction में भी जाना है यह न भूले कि उनको auction में भी जाना auction में भी वो कुछ पैसा ले कर जाएंगे तो मुंबई फिलाल के सामने यह दिक्कत है कि यह पैसे कहा से निकालें यानि कि किन-किन खिराडिं को release करें वो उनके लिए छोटी प्रॉब्लम है लेकिन जो बड़ी दिक्कत मुंबई इंडियन्स के सामने आ रही है वो है रोहिट शर्मा अब देखिए जब आप हार्दिक पंडिया की बात कर लेते हैं तो उसमें टीन स्टेकोल्डर्स दिखते हैं आपको सीधा सीधा एक है गुजराट टाइटन्स जो हार्दिक को release करेगा एक है मुंबई इंडियन्स जो हार्दिक को लेगा और एक हार्दिक पंडिया खुद लेकिन बड़ा सवाल यह है कि चौथे स्टेकोल्डर है रोहिट शर्मा उनका मत क्या है थोड़ा पीछे जाए आप इसी आइपिल में देखें जब हार्दिक ने वो बयान दिया था उन्होंने कंपेर किया था चन्ने इस ओपर केंग्स और मुंबई इंडियन्स के एथोस को और उन्होंने कहा था कि मैं अपनी टीम चन्ने की तरह बनाना चाहता हूं क्यो और बनाते बनाते बड़े करते हैं और वहाँ पर तो उस वक्त ये देखा गया था कि शायद जो मुंबई इंडियन्स फ्रेंचाइजी है वो भी हार्दिक से बहुत जादा खुश नहीं होगी क्योंकि इतना बड़ा बयान उन्होंने शुरू में हार्दिक को खिलाया और लेकिन अब वो फ्रेंचाइजी हार्दिक को वापिस लेकर आ रही है हार्दिक आपको याद होगा जब दो-तिन साल पहले जब रिटेंशन की बात आई थी उन्होंने मुंबई को ये कहा था कि आप मुझे कप्तान बना दें रोई शर्मा तब कप्तान थे उन्होंने कहा थ अब देखके तो उनको इंडिया की कप्तानी दे दी गई ठीक है आज वो इंडिया की कप्तान है क्योंकि गुजराथ ने उनको जब दिखाया कप्तान के तौर पर और जिताया उन्होंने अपनी तीम को आगे हार्दिक ने तो यह हुआ कि इनमें लीडिशिप क्वालिटी ह कट तू नाउ हार्दिक अगर वापिस जा रहे हैं तो वो कप्तान के तौर पर जा रहे होंगे कप्तानी से नीचे तो नहीं कहेंगे न जासे अदा वो यह कह सकते हैं चलो रोहिट भाई जो है एक सीजन कप्तानी कर लें और पिर अगले सीजन से मैं कप्तान हूँ यह भी एक दील हो सकती हैं लेकिन फिलाल अगर हार्दिक पड़या ने ही कप्तानी करनी है और उसी कंडिशन पर वो गए हैं तो पिर रोहिट शर्मा का क्या होगा हम यह ना बूले के रूहिद शर्मा भारत के वर्लकॉप कफटान पे एक हफते पहले वर्लकॉप कफानल था और रोट शर्मा की दू बाते हो रही थी कि कफिल डेंव धोनी और प्रचाम का पोस्टर होगा तो अचानक से एक हफते में क्या ऐसा हो सकता है कि इतनी बड़ी फ्रेंचाइजी जिसे उन्होंने अपनी कप्तानी में पांच टाइटल्स दिलाए हूं वो फ्रेंचाइजी रोहित को कप्तान से हटा दे क्या यह जो ट्रेड़ ओफ हुआ है जो बायाउट हुआ है हार दिक मुंबई आए है वास रोहित वेरी कीन ऑन डाट तो फिलाल हला कि आप जानते हैं कि 26 तारीक चार बज़े तक का वक्त होता है और वहां पर जाकर आप अधिक और तौर पर ऑफिशली बता देते हैं कि जी यह हो गया इट इस डण इसके अनॉंस्मेंट अभी ना गुजराद ने की है ना मुंबई ने की है ना बीसी सियाई ने की है लेकिन वह अनॉंस्मेंट हो जाएगी आपको मिल जाएगी अब दिक्कत यह है कि गुजराद को एक नया कप्तान मनाना पड़ेगा शुमन गिल को उन्होंने तयार कर लिया है शुमन गिल उनके कप्तान है आने वाले सीजन के लिए और उनको फिर बड़े खिलाडी भी चाहिए हो उनकी जो कीमत थी उनकी जो बेस प्राइस थी पंदरा करोड जो सीधा अपने पर्स से उनके पर्स में डालेंगे औक्शन के लिए एक होता है कि ट्रास्फर फी वह वान टाइम जो दोनों फ्रेंचाइसी आपस में बैठते हैं वह एक रुपया हो एक करोड हो दस करोड हो 20 करोड हो या जो भी हो वो फ्रेंचाइसी फी जाती है और उसके बाद गुजराद के हाथ में है कि क्या वो उसमें से कुछ पोर्शन हार्दे को देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं लेकिन जैसे मैंने कहा फिलाल गुजराद को यह है कि उनको कप्तान बनाना था व किसको लिया जा सकता है तो गुजरात का तो यहां पे हो गया हाँ डेविल लूज आउट ऑन अ कैप्टन जिसने उनको आई पिल जिताया एक बर आई पिल फाइनल लेकर गए असान नहीं होगा लेकिन अब मुंबई इंडियन्स पे है सारा माइक्रोस को कि हार दिक कप्तान ब खेले सब खेले उनके लिए MVP एवर रोईट शर्मा ही थे लेकिन ऐसा नहों कि रिष्टों में कोई खटास आ जाए ऐसा नहों कि मतलब ये एक स्टेप के बाद दूसरा स्टेप ऐसा हो जो डेट्रिमेंटल हो तो यही आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि जिस पर नज क्या है रोई शर्मा की लोल्टी क्या है रोई फैंचाइजी के लिए क्या किया है और मुंबाइ इंडियंस और एक चिनने सूपर किंग इन दोनों कि ताकत है हमेशा जो खिलाडियोंसे भी आप बातकरें वह कैते हैं जी यह परिवार है एक बार आप इस परिवार से करतान आए हैं और दूसरी बात अब रोहिट शर्मा का रियाक्शन किया क्योंकि यह मैं नहीं सोच सकता कि मुंबई कल को यह सोच सकता है कि रोहिट को अबैंडन कर दिया जाए बिकास रोहिट ने ना कप्तान के तौर पर खिलाडी के तौर पर उस फ्रेंचाइजी के लिए बहुत कुछ किया है तो यह है फिलाल की कहानी अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं ना सरफ यह ट्रास्फर विंडो में बल्कि और भी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब परें